हेलो दोस्तों, इजी टू डिजाइन में आपका स्वागत है, आज हम सीखेंगे कनभर्ट इंटिटीज क्या होता है, तो चलिए सुरू करते हैं, उसके लिए हमें पलेंट सेलेक्ट करना होगा, तो हम टॉप पलेंट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे हमें एक स्केच बनाना होगा, फिर हम उसे कनभर्ट इंटिटीज करेंगे, पॉलिगान कमांड की मदद से एक ट्रेंगल ड्रॉ करेंगे, इसकेच से बाहर जाएए, दुबारा टॉप पलेंट सेलेक्ट करें, यहाँ पे कनभर्ट इंटिटीज कमांड का आइकन दिया गया है, इस पे किलिक करें, तो आब आपका कनभर्ट इंटिटीज कमांड एक्टिव हो गया, कनभर्ट इंटिटीज को अगर हम आसान भासा में समझें, तो यह पिडिवियस एसकेच को नेक्स्ट एसकेच में कनभर्ट करता है, वह भी बिना ड्रॉइंग किये हुए, तो चलिए यहाँ पे सलेक्ट करते हैं, यह आपको कौन सा लाइन कनभर्ट करना है, तो जैसे हमें यह लाइन कनभर्ट करना है, तो इस पे किलिक करें, दूसरा हमें इस लाइन को कनभर्ट करना है, तो इस पे किलिक करें, अगर आप पूरे सकेच को एक बार में सलेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ से डिलिट करें, और सलेक्ट चैन, इसको टिक करें, अब आप कोई एक ल सर्फिन लाइन सेलेक्ट के हो गया बाट यहां पर हम दो लाइन सब्सक्राइब करेंगे करेंगे है एक हम इसे कनवर्ड करेंगे और दूसरा हम इसे कनवर्ड करेंगे और ऑक की दिए sketch से बाहर जाएए अभी हमने दो line convert किया बिना draw किये हुए तो चलिए देखते हैं उसके लिए हम पहले sketch को hide करेंगे तो देखिए हमने ये दो line convert किया था ये बहुत useful tool है practice करते रहें बहुत असान है आज के लिए बस इतना ही दोस्तों हमें बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है like करें, comment करें और हमारे चैनल को subscribe करें आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद